जय हिंद, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल स्काउटिंग सीखो और सिखाओ में स्वागत है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद इसराइल, हिमालय वुडबाइज रोवर। आज मैं आपको बताने वाला हूं प्रथम सोपान के क्वेश्चन नंबर दो के बी पॉइंट को बताऊंगा। तो क्वेश्चन नंबर दो के बी पॉइंट में हाथ के संकेत एवं siti ke Sanket हैं। तो इस वीडियो में मैं हाथ के संकेत बताऊंगा और इसी क्वेश्चन में का जो siti ke Sanket है वह दूसरी वीडियो में बताऊंगा। हाथ के संकेत, अब आप नाम से ही अनुमान लगा सकते हैं कि हाथ के संकेत का तात्पर्य क्या होगा। यानी ऐसा संकेत जो बिना शोर किए इशारे से प्रशिक्षक या लीडर अपने लोगों को यानी स्काउट गाइड रोवर रेंजर को संकेत देते हैं, जहां ऐसी जगह हो जैसे मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, अस्पताल आदि, जहां पर शोर करना, सीटी बजाना प्रतिबंधित हो अथवा दुश्मन के बीच घिरे हो, ऐसे विकट परिस्थिति में हम निम्न प्रकार से हाथ का इशारा यानी संकेत करके अपने स्काउट गाइड रोवर रेंजर को सजग यानी सावधान कर सकते हैं, बुला सकते हैं और जिस आकार में खड़ा करना चाहें उस आकार में खड़ा कर सकते हैं हाथ के संकेत के माध्यम से। हाथ के संकेत में एक बात का आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे समझना बेहद जरूरी है। यह ध्यान रहे कि जब मुट्ठी बंद हो तब आपको नजदीक नजदीक खड़ा होना है और अगर मुट्ठी खुला है यानी पंजा बाहर की तरफ निकला है तो आपको एक हाथ की दूरी पर यानी जगह लेकर खड़ा होना होता है। तो चलिए शुरू करते हैं हाथ के संकेत। अगर टीचर या लीडर का एक हाथ मुट्ठी बंद करके सामने की तरफ कंधे की सीध में हो तो सभी लोग सामने की एक लाइन बनाकर एक के पीछे एक पास पास खड़े हो जाएंगे और अगर मुट्ठी खुली है तो एक हाथ की दूरी यानी जगह बनाकर खड़े होंगे चित्र की भांति। इसके बाद है, अगर टीचर या लीडर के हाथ दाहिने एवं बाएं दोनों हाथ कंधे की सीध में हो तो इसका मतलब होता है कि सभी लोग टीचर या लीडर के ठीक सामने एक लाइन में बनाकर एक दूसरे के अगल बगल खड़े हो जाएंगे और सभी का चेहरा सामने की तरफ होगा, यानी सभी टीचर की तरफ मुंह करके खड़े हो जाएंगे चित्र की भांति। इसके बाद है, अगर टीचर या लीडर अपना हाथ मुट्ठी बांधकर कंधे की सीध के सामने की तरफ से थोड़ा ऊपर किए हैं तो इसका मतलब यह होता है कि पहले छोटा फिर बड़ा फिर बड़ा, यानी बढ़ते क्रम में एक लाइन में सीधा एक के पीछे एक खड़े होते जाएंगे। अगर मुट्ठी खुली है तो एक एक हाथ की दूरी पर खड़े होंगे चित्र की भांति।
इसके बाद है, अगर टीचर या लीडर के हाथ कंधे के सामने की तरफ हो और हाथ थोड़ा नीचे हो तो इसका मतलब है सबसे पहले बड़े, उसके बाद छोटे, उसके बाद छोटे, ऐसे ही घटते क्रम में एक के पीछे एक खड़े होते जाएंगे। अगर मुट्ठी बंद है तो नजदीक नजदीक खड़े होंगे, अगर मुट्ठी खुली है तो एक हाथ की दूरी पर खड़े होंगे, चित्र की भांति। इसके बाद है, अगर टीचर या लीडर अपने हाथ को कंधे के ऊपर करके गोल गोल घुमाए तो इसका मतलब है कि आप एक गोला बनाकर खड़े हो जाएं। जहां से टीचर इशारा कर रहा है वहां टीचर बीच में हो जाएगा और सारे बच्चे एक गोला बनाकर टीचर को बीच में कर देंगे और खुद गोला बनाकर खड़े हो जाएंगे, चित्र की भांति। इसके बाद है, अगर टीचर या लीडर अपने एक हाथ को कंधे की सीध में उठाकर कोहनी से मोड़कर हाथ को सर के पास रखकर हिलाते हैं या दिखाते हैं तो सभी लोग हार्सो फॉर्मेशन में खड़े हो जाएंगे। अगर मुट्ठी बंद है तो पास पास खड़े होंगे, अगर मुट्ठी खुली है तो एक हाथ की दूरी पर यानी जगह बनाकर अपने अपने टोली के साथ टोलीवार खड़े हो जाएंगे, चित्र की भांति। इसके बाद है, अगर टीचर या लीडर अपने दोनों हाथ को कंधे की सीध में सामने की तरफ किए हैं तो इसका मतलब है कि आप सभी अपनी अपनी टोली के हिसाब से खड़े होंगे। अगर मुट्ठी बंद है तो नजदीक नजदीक खड़े होंगे, अगर खुला है तो एक एक हाथ की दूरी पर खड़े होंगे। और अगर कंधे की सीध से थोड़ा ऊपर है तो पहले छोटे, उसके बाद बड़े, फिर बड़े, बढ़ते क्रम खड़े होते जाएंगे। और अगर हाथ कंधे की सीध से नीचे की तरफ है तो पहले बड़े खड़े होंगे, उसके बाद छोटे, उसके बाद छोटे, घटते हुए क्रम में खड़े होते चले जाएंगे, चित्र की भांति। इसके बाद है, अगर टीचर या लीडर अपने दोनों हाथों को कंधे तक उठाकर सीधा रखते हैं और अपना दाहिना हाथ थोड़ा ऊपर और बायां हाथ थोड़ा नीचे रखते हैं तो इसका मतलब यह है कि सभी लोग टीचर या लीडर के सामने की तरफ मुंह करके खड़े होंगे और आप दाहिने की तरफ से एक के दाहिने एक घटते क्रम में यानी पहले बड़ा फिर छोटा फिर छोटा फिर छोटा करके खड़े होते जाएंगे, चित्र की भांति। और अगर बायां हाथ ऊपर है और दाहिना हाथ नीचे है तो इसका मतलब है कि पहले दाहिने से पहले छोटा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा, यानी बढ़ते क्रम में खड़े होते जाएंगे, चित्र की भांति। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ लिंक मिल जाएगा, आप वहां से लोड कर आसानी के साथ लिख और समझ सकते हैं। तो दोस्तों, स्काउटिंग से जुड़ी जानकारी देखने, पाने व जानने के लिए आप सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। जय हिंद।